दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपने जीवन में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। तो स्वागत है आज की नई कहानी में। लावारिस दोस्त। आजकल ये बाहर बैठा लावारिस कुत्ता बहुत परेशान कर रहा है। जब भी कार निकालता हूँ आगे पीछे होते रहता है। डर लगा रहता है कहीं गाड़ी के नीचे ना आ जाए। विनय ने झुंझलाते हुए कहा, और तुम उसको रोज़ रोटी डालकर उसकी आदत खराब कर रही हो। अरे इसमें आदत खराब करने वाली क्या बात है, बचा हुआ बासी खाना ही तो डालती हूँ। पहले एक गाय आकर खा जाती थी, आजकल दिखाई नहीं दे रही है, इसलिए ये कुत्ता पता नहीं कहाँ से आ गया। पर, पर अच्छा है ना, जब मैं घर में अकेली होती हूँ तो अकेलापन नहीं लगता। शैली बोली, अच्छा तो तुमको इतना ही अकेलापन खलता है तो एक पालतू डॉगी क्यों नहीं ले आती? विनय ने तंज कसा। पर शैली बोली, नहीं बाबा, मुझे कोई डॉगी वोगी नहीं पालना, बहुत नखरे होते हैं पालतू कुत्तों के। नहलाओ धुलाओ खिलाओ, उनके सोने बैठने का भी बंदोबस्त करो और सुबह शाम बाहर लेकर जाओ। ये सब अतिरिक्त काम का तनाव मैं नहीं लेना चाहती। मेरे लिए तो ये लावारिस दोस्ती ठीक है। रोटी के चंद टुकड़े के एवज में मैं जहाँ भी जाती हूँ मेरे साथ हो लेता है, कहकर रसोई में व्यस्त हो गई। उसी रात ढाई बजे कुत्ते भौंकने की आवाज़ से शैली की नींद टूटी। थोड़ी देर बहुत भौंकने के बाद कुत्ते की आवाज़ बंद हो गई। शैली सोने की कोशिश की पर नींद नहीं आ रही थी। फिर उसे महसूस हुआ कि किसी कोई खुसर फुसर बातें कर रहा है। फिर कुछ और भी आवाज़ सुनाई देने लगी। अब शैली से रहा नहीं गया, उठकर बाहर हॉल में आ गई। खिड़की से पर्दे हटाकर बाहर आंगन में झांकने लगी। बाहर का दृश्य देखकर हैरान रह गई। बाउंड्री वॉल कूदकर चार लोग कार के कुछ पार्ट्स निकालने की कोशिश कर रहे थे। शैली अंदर जाकर पति विनय को उठाकर सब बातें बताती है। विनय बिना देरी किए अपने पड़ोसियों को फ़ोन करता है। शैली बोली, पुलिस को फ़ोन लगाने के बजाय पड़ोसियों को फ़ोन क्यों कर रहे हैं आप? विनय बोला, पुलिस के आने में न जाने कितना वक्त लग जाए। और हुआ भी वही। विनय के फ़ोन करते ही उनके सभी पड़ोसियों ने मिलकर चोरों चोरों को पकड़ लिया और फिर पुलिस के हवाले कर दिया। सुबह पुलिस के बुलाने पर विनय थाना पहुंचा तो उनके पैरों के नीचे ज़मीन खिसक गई। पुलिस लॉकअप में चार चोरों में से एक उनका नौकर सरजू था। रात मुंह पर कपड़े बंधे होने के कारण ठीक से नहीं देख पाया था। कई साल पुराना नौकर उनके वफादारी पर शक करने की सोच भी नहीं सकता था विनय। बहुत धक्का लगा। घर आकर शैली को बताया तो शैली भी हैरान रह गई। बात वफादारी की निकली तो शैली को कुत्ते का ध्यान आया। झट से रसोई से रोटी लेकर पर बाहर कहीं नहीं दिखा। ढूंढती हुई बाउंड्री वॉल के पीछे गई तो देखी कि वो उनका लावारिस दोस्त बड़ा सुकून से सो रहा था। शैली उसके नज़दीक गई, उसे उठाने की कोशिश की। वो अपने नमक का हक अदा कर हमेशा के लिए सो गया था। शैली अपने रुलाई नहीं रोक पाई। अपने ममता भरे हाथ से सहलाते हुए कहती है, नमक तो वो नौकर भी खाया था कई सालों तक। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानी? कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।